नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे मेष लगन के अंदर शुक्र की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा जातक को किस तरह के रिजल्ट देगी। यानी मेष लगन के अंदर शुक्र की जो महादशा होगी, अंतर्दशा होगी, प्रत्यंतरदशा होगी, उसके इफेक्ट्स कैसे होंगे, उसके रिजल्ट्स कैसे मिलेंगे, यही मैं आपको सरल तरीके से समझाने जा रहा हूं। देखिए, सबसे पहले समझिए, लगन में अगर एक लिखा है तो मेष लगन के जातकों की कुंडली हुई। पहले भाव में एक तो मेष लगन। अब मेष लगन का मतलब यह है कि ये कुंडली मेष लगन के स्वामी होते हैं मंगलदेव, तो ये कुंडली जो है मंगलदेव की हुई। अब इसमें शुक्रदेव अपने कैसे इफेक्ट देंगे, सबसे पहले समझना पड़ेगा कि शुक्रदेव की राशि कौन कौन सी है। तो शुक्रदेव की एक राशि है वृषभ, एक राशि है तुला। अष्टम द्वादश थ्योरी के हिसाब से यहाँ पे शुक्र मारक बनते हैं, पर यह जरूरी नहीं है वो अपना खराब फल देंगे, क्योंकि उनको एक केंद्र का भी भाव मिला है। अगर उनका प्लेसमेंट अच्छा हुआ तो वो अपने सकारात्मक फल में भी जरूर, अपना सकारात्मक फल भी जरूर देंगे। तो आपको उनका प्लेसमेंट अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। मेष लगन के अंदर शुक्र का अगर आप दशा के बारे में जानना चाहते हो तो आप पहले समझ लीजिए कैसे। तो देखिए, शुक्र को दूसरा भाव मिला है। दूसरा भाव किस चीज का होता है? तो आपके कुटुंब का होता है, धन का होता है, आपकी सेविंग का होता है, आपकी वाणी का होता है, आपके खान पान का होता है, मोटे तौर पे बता रहा हूं। और जो सातवां भाव होता है वो वैवाहिक जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण, यानी हस्बैंड के लिए वाइफ और वाइफ के लिए हस्बैंड, आपके डेली के वेज रोजगार, डेली का जो रोजगार होता है वो, और साथ ही साथ पार्टनरशिप के क्षेत्र से सातवां भाव और दूसरा भाव अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। अब शुक्र मारक होके अगर उनका प्लेसमेंट भी खराब हो गया, यानी शुक्र अगर अपनी नीच राशि में है, शुक्र अगर शत्रु राशि में है, तो यहां पे वो किस तरह के रिजल्ट देंगे। तो सबसे पहले शुक्र अस्त है या शुक्र निर्बल है, पाप ग्रह से द्रष्ट है, शुक्र अगर पाप ग्रह से द्रष्ट है, नौमास में भी स्थिति अच्छी नहीं, अंश जातक के खराब है और पाप ग्रहों से द्रष्ट है, शत्रु राशि में है, तो यहाँ पे क्योंकि इन सभी चीजों का आपको ध्यान में रखना है, ये मैं भी एक एक करके आपको बताऊंगा। तो अगर शुक्र यहाँ पे खराब है तो क्या होगा सबसे पहले, हालांकि शुक्र का प्लेसमेंट देखना होगा, जहां पे शुक्र बैठेंगे उससे रिलेटेड भी कहीं ना कहीं खामियां देखने को मिलेगी, पर मोटे तौर पे आपको बता रहा हूं, एक तो कुटुंब से लड़ाई कर होगी जातक की, कुटुंब का अभाव होगा, धन का अभाव होगा, क्योंकि दूसरा भी उनको दूसरी राशि, दूसरे भाव में भी उनकी एक राशि बैठी है तो धन का अभाव होगा, सेविंग नहीं होगी जातक की, कुटुंब के साथ मतभेद होते रहेंगे, मानसिक स्थिति जातक की खराब होगी, मेंटल पीस नहीं मिलेगा, और साथ ही साथ अपनी वाणी से काम बिगाड़ लेना या अपनी वाणी से शत्रु ज्यादा हो जाना जातक के, वैवाहिक जीवन में आपस में मतभेद, विचार न मिल पाना, और अगर शुक्र बहुत ज्यादा पीड़ित हुए, पाप ग्रह से दृष्ट हुए, तिर्क भाव में हुए, नीच राशि में पड़े हुए हैं, तो वैवाहिक जीवन को यहाँ पे शुक्र तोड़ने का भी काम करेंगे। शुक्र सुख के कारक होते हैं तो सुख में भी जातक को कमी मिलेगी, मकान वाहन बना रहे हो तो उसमें जातक को फायदा नहीं, वैवाहिक जीवन में दिक्कत, और शुक्र मंगल मेष लगन के अंदर शुक्र जातक को इंटरनल डिसीज भी दे सकते हैं।
ये मैंने बताया अगर शुक्र खराब है, बट अगर शुक्र का अगर प्लेसमेंट अच्छा है तो कहीं कहीं पे वो अपना अच्छा असर भी देंगे। जैसे कि शुक्र अगर अपनी खुद की राशि में बैठे हैं, मेष लगन के अंदर वो सातवें भाव में है, मेष लगन के अंदर वो अपनी मित्र राशि में है, दसवें भाव में है, ग्यारहवें भाव में है, दूसरे भाव में अपनी खुद की राशि में बैठे हैं, तो यहाँ पे वो अच्छा फल देंगे। धन का जातक का अभाव नहीं होगा, वरन सेविंग जातक की होगी, विवाहिक जीवन जातक का अच्छा होगा, विवाहिक जातक विवाहिक जीवन में फायदा होगा। शुक्र अगर नौवें भाव में बैठे हैं तो जातक को भाग्य का साथ मिलेगा, विवाहिक जीवन के बाद जातक को फायदा और सेविंग में जातक को वृद्धि हो जाएगी। दसवें भाव में बैठे हैं तो जातक को व्यापार के क्षेत्र में भी अच्छा तमाम सुख भोगेगा जातक को। ग्यारहवें भाव में बैठे हैं तो लाभ में वृद्धि। तो शुक्र जहां पे मैंने टिक लगाया है, अगर इस भाव में बैठे हैं तो जातक को बहुत ज्यादा फायदा देंगे। फिर जातक को शुक्र की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में जातक को फायदा ही फायदा होगा, चाहे वो इस मेष लगन के अंदर शुक्र को मारक कहा जाता हो। अब दूसरी बात आपको देखना है वो किस राशि में है, किस भाव में बैठे हैं, अंश क्या है। अगर वो मारक है, उनका अंश कम है, बालावस्था मर्तावस्था में, तो आप ये आपके लिए अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे वो अपने मारक होने के बाद नकारात्मक फल में भी कमी देंगे, क्योंकि उनमें बल ही नहीं होगा। षडबल, षडबल में क्या स्थिति है, नवमांश में कैसी स्थिति है। अगर कुंडली में वो खराब है और नवमांश में भी खराब तो और ज्यादा ज्यादा को दिक्कत होगी। पाप ग्रहों से दृष्ट है तो जातक को दिक्कत। नैसर्गिक मित्रता, तत्कालिक मित्रता, इन सब चीजों को भी देखना है। तो तमाम चीजों को देख के ही पूर्ण रूप से आपको पता चल पाएगा मेष लगन के अंदर शुक्र की जो दशा होगी वो किस तरह आपको खराब देगी। मोटे तौर पे मैंने आपको बता दिया, ये मैंने आपको बताया सरल तरीके से मेष लगन के अंदर शुक्र की दशा का फल। अगर आप जानना चाहते हो कि शुक्र हर भाव में किस तरह का रिजल्ट देता है, तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि मेष लगन के अंदर शुक्र हर भाव के अंदर किस तरह रिजल्ट देंगे। ये मेरी वीडियो में आप जाके आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके आपको पूर्ण रूप से पता चल जाएगा। फिलहाल मैंने आपको बता दिया कि आप मेष लगन के हैं तो सरल तरीके से आप समझ सकते हैं मेष लगन के अंदर शुक्र आपके खराब हैं या वो सकारात्मक फल देंगे तो उसकी क्या स्थिति होगी, ये मैंने आपको बता दिया। मेष लगन के अंदर शुक्र का कभी भी आप रतन ना पहने, यानी हीरा, ओपल, सफेद मूंगा, व्हाइट सैफायर, ये रतन आप कभी भी नहीं पहनेंगे। मेष लगन के अंदर अगर शुक्र खराब है तो उनका दान करना और शुक्र का दान करना और शुक्र के बीज मंत्र करना ही उत्तम माना गया है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।